क्या आपको भी ऐसे लगता है कि हमारी जो जनरेशन है या फिर हमारे आगे वाली जो जनरेशन है जल्दी बीमार पड़ जाते हैं? थोड़ा सा क्लाइमेटिक चेंज और हमें सर्दी जुकाम होता है, थोड़ा सा खाने में चेंज और हमें गैस, एसिडिटी, ब्लोटिंग जैसी प्रॉब्लम होती है। जबकि हमारे मम्मी पापा या फिर दादा दादी वाली जो जनरेशन है अभी तक काफ़ी हेल्दी और फिट है। और अगर उनसे पूछा जाए तो वो एक बात ज़रूर बताते हैं कि हमारे खाने के इतने नखरे नहीं थे, हमें जो मिलता था हम वो खा लेते थे। पहले बात कितनी सच है, क्योंकि आज हम क्या कुछ नहीं खाते हैं, एग्जॉटिक सुपर फूड्स भी खाते हैं। लेकिन इन सुपर फूड्स की हमें क्या ज़रूरत पड़ी? क्या हमारे आंवला में विटामिन सी की कमी थी या फिर हमारे गुड़ और मूंगफली में आयरन की कमी थी? वेल, ये हम पे इम्पोज किया food इंडस्ट्री ने, कुछ एक्ट्रेसेस ने, एक्टर्स ने और इन्फ्लुएंसर्स ने कि आपको सुपर फूड्स खाने चाहिए और वो भी एग्जॉटिक होने चाहिए, तभी आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। नमस्ते, मैं उल्का हमारे चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आज का हमारा टॉपिक है exotic foods versus local foods. क्या हमारे लिए बेस्ट है और ऐसे क्या देसी अल्टरनेटिव्स है जो आपको exotic foods की जगह ट्राई करने चाहिए जो कि आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है। चलिए आपको पांच वजह देती हूँ कि क्यों आपने देसी food खाना चाहिए। सबसे पहला है ज़्यादा nutrition. आप ही सोचिए, एक exotic fruit आपके घर में आने में कितना टाइम लगता है और एक लोकल मार्केट का local fruit आपके घर में आने में कितना टाइम लगता है। एक exotic fruit सात समंदर पार करके आपके घर में आता है, जबकि एक local fruit इजीली आपको अवेलेबल हो जाता है। जितना ज़्यादा टाइम आप तक पहुंचने में लगता है उतना ही ज़्यादा उसका डिग्रेडेशन होता है, क्योंकि आपको तो ये पता ही होगा जब हम प्लांट से उसे निकाल लेते हैं तभी से उसका डिग्रेडेशन प्रोसेस शुरू हो जाता है और उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू कम होने लगती है। और जो exotic fruit है वो आप तक लाने में कई सारे प्रिजर्वेटिव्स भी यूज़ किए जाते हैं, उनको कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है, उनका ट्रांसपोर्टेशन भी ज़्यादा होता है और इसलिए उनका जो nutrition है वो कम हो जाता है हम तक आने में। इसलिए हर वक्त आप कोई local fruit या लोकल वेजिटेबल चूज़ करना ज़्यादा nutrition के लिए। सेकंड है eating लोकल, मतलब eating सीजनल। नेचर हमें जो food देता है वो क्लाइमेटिक कंडीशंस के ऊपर डिपेंड होता है और इसलिए आप देखोगे हमारे भारत में कोई भी फल या फिर सब्ज़ी साल भर नहीं मिलती है। हमारे क्लाइमेटिक कंडीशंस चेंज होते हैं वैसे हमारे फल और सब्जियां भी चेंज होते हैं, क्योंकि ये हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी होता है, क्योंकि हमारी बॉडी भी इन क्लाइमेटिक कंडीशंस जैसे ही चेंज होते रहती है हर मौसम के साथ। और इसलिए सीजनल अगर आपको खाना है तो आपको लोकल मार्केट में ही सीजनल फ्रूट्स या फिर वेजिटेबल्स मिलेंगे, क्योंकि ये सीजनल जो फूड्स होते हैं वो हमें इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। क्लाइमेटिक कंडीशंस में जो वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांसेस है वो भी ये सीजनल food खाने की वजह से कम होते हैं।
थर्ड है, local food से nutrition पाने के लिए आपको कम पैसे देने पड़ते हैं। exotic fruit प्लेन से हमारे पास आता है, उसके ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस लग जाते हैं, कोल्ड स्टोरेज में आता है उसके भी चार्जेस ऐड ऑन हो जाते हैं, प्रिजर्वेटिव्स यूज़ किए होते हैं उसके भी चार्जेस ऐड ऑन हो जाते हैं। और जो लोकल मार्केट से हम लाते हैं उसमें इतना ज़्यादा तामझाम नहीं होता है और इसके लिए उसकी प्राइस भी कम होती है और इसीलिए कम पैसों में हम ज़्यादा न्यूट्रिशियस खाना खा सकते हैं। फोर्थ है, taste में बेटर होते हैं local foods. आप सोचिए, आपको अगर चाइनीज़ खाना है तो देसी वाला चाइनीज़ खाओगे या फिर ऑथेंटिक चाइना वाला चाइनीज़ खाना पसंद करोगे, या फिर आपको पिज़्ज़ा खाना है तो प्रॉपर इटालियन खाना पसंद करोगे या फिर वो भी देसी स्वाद के साथ खाना पसंद करोगे। वेल, वैसे जैसे हमारे स्पाइसेस में एक ज़्यादा और अच्छा taste होता है वैसे हमारे फ्रूट्स में भी है। हमारे फ्रूट्स कई ज़्यादा टेस्टी होते हैं exotic fruits से। और फिफ्थ बेनिफिट है हमारी जो लोकल लोग हैं उनकी इकोनॉमी को बूस्ट करना। हम जब लोकल कुछ खरीदते हैं तो हमारे जो जान पहचान वाले वेंडर्स होते हैं उनके पास पैसे जाते हैं, वो नहीं जो कि बहुत बड़े कंपनीज या फिर food इंडस्ट्रीज़ वाले हम तक पहुंचाते हैं। और क्या पता आप अगर उनके पास बार बार जाते हुए तो आपको मुफ्त में धनिया और कड़ी पत्ता भी दे दे। ये थे कुछ रीजंस कि क्यों आपको local food प्रेफर करने चाहिए। चलिए आपको दिखाते हैं कुछ ऐसे अल्टरनेटिव जो आप exotic fruits या फिर वेजिटेबल्स की जगह यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला है avocado, जिसमें होता है पोटेशियम, मैग्नीशियम, गुड फैट और आयरन। और आप इसे रिप्लेस कर सकते हैं बनाना के साथ, नट्स और कोकोनट के साथ। नट्स अच्छे सोर्स होते हैं गुड फैट के लिए। बनाना में पोटेशियम और मैग्नीशियम अच्छी क्वांटिटी में होता है और कोकोनट से हमें जिंक और आयरन मिलता है। सेकंड है जुकीनी। इसको आप रिप्लेस कर सकते हैं गॉर्ड फैमिली से, जिसमें आता है लौकी, तुरई या फिर टिंडा, क्योंकि इनके कॉम्पोजिशंस भी सिमिलर है। और अगर आपको सैलेड में यूज़ करना है तो आप कुकुम्बर का यूज़ कर सकते हो। थर्ड है ब्लूबेरीज और क्रैनबेरीज। इनमें होते हैं कई सारे एंटी एंटीऑक्सीडेंट्स, ये शुगर लेवल में कम होते हैं, अच्छे फैट्स होते हैं और फाइबर्स होते हैं। वेल, आप इनको रिप्लेस कर सकते हो लोकल बेर से, जामुन से, आंवला से। आपको तो पता है जामुन शुगर के लिए कितना बेनिफिशियल है और आंवला ये तो सुपर food है इंडिया का, आप इसको कहीं भी यूज़ कर सकते हो। फोर्थ है kale. इसकी जगह पे आप रेडिश, बीटरूट, इसके जो ग्रीन आते हैं, ग्रीन्स आते हैं, उनको यूज़ कर सकते हो, या फिर आप मोरिंगा के फ्लावर्स भी यूज़ कर सकते हो। मोरिंगा मतलब ड्रम स्टिक के पेड़ के जो लीव्स होते हैं आप उनका भी यूज़ कर सकते हो।
आप lettuce की जगह कैबेज यूज़ कर सकते हो। ये जनरली सैलेड्स में यूज़ होता है, तो आप lettuce की जगह कैबेज यूज़ कर सकते हो। आप quinoa की जगह अमरांथ और कई मिलेट्स यूज़ कर सकते हो, जैसे बाजरा, ज्वार या फिर रागी। आप ऑयल ऑलिव ऑयल की जगह कोल्ड प्रेस ऑयल्स और घी यूज़ कर सकते हो। और क्योंकि ऑलिव ऑयल इसका जो स्मोकिंग पॉइंट है वो काफ़ी कम है हमारी कोल्ड प्रेस ऑयल से, तो ये डीप फ्राइड के लिए भी अच्छे होते हैं। और घी तो हमारे शास्त्रों में इसको अमृत का दर्जा दिया गया है, इसलिए हमें जो लोकल है वही यूज़ करने चाहिए। जनरली केरला में जैसे कोकोनट ऑयल यूज़ होता है, महाराष्ट्र और गुजरात में ग्राउंडनट, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में sesame seed oil. Olive oil ये हमारे पास था ही नहीं, ये काफ़ी न्यू कंसेप्ट है और इसलिए हमें जो रीजनल है, जो सीजनल है, वही यूज़ करने चाहिए। ये थे अल्टरनेटिव जो आप आपके डाइट में यूज़ कर सकते हो। वेल, होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको इन टॉपिक्स के बारे में और जानना है तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक्स दिए हैं, उनको आप रेफ़र कर सकते हो।